Hey guys, welcome to my channel Kaur Studio. Guys, इस वीडियो में आज हम एक्सेल में एक बहुत ही बढ़िया फॉर्मूले के बारे में बात करने वाले हैं। अब मान लीजिए कि आपके पास कोई ऐसा डेटा है जिसमें डेट्स लिखी हुई हैं और आपको ये देखना है कि किस डेट को कौन सा डे है, यानी कि आप ये देखना चाहते हैं कि किस तारीख को कौन सा दिन है, तो वो आप कैसे देखेंगे। तो इसके लिए हम एक्सेल में Weekday function को यूज़ करेंगे। आइए देख लेते हैं कैसे। तो अभी जैसे आप देखेंगे हमने यहाँ पर ये डेट लिखी हुई है और अब हमें ये देखना है कि कौन सी डेट को कौन सा दिन है। तो इसके लिए सिंपली हम यहाँ पर इक्वल का साइन लगाएंगे, फिर यहाँ पर टाइप करेंगे Weekday, ब्रैकेट को ओपन करेंगे, फिर जो डेट है उसे सेलेक्ट करेंगे, देन ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और एंटर प्रेस कर देंगे। तो अभी आप देखेंगे यहाँ पर हमें जो इसका रिजल्ट मिला है वो मिला है 4, और यहाँ पर 4 का मतलब है वेंसडे। एक्चुअली एक्सेल में क्या होता है कि जितने भी डेज होते हैं उनके लिए सीरियल नंबर होते हैं, जैसे कि संडे के लिए 1, मंडे के लिए 2, ट्यूसडे के लिए 3, वेंसडे के लिए 4 एंड सो ऑन। अब आप यहाँ पर इस सेल के बॉटम राइट साइड में आएंगे, आप देखेंगे एक छोटा सा स्क्वायर बना हुआ है। आप इसके ऊपर अपने माउस को लेकर आएंगे तो ये प्लस के साइन में चेंज हो जाएगा। जैसे ही आप इसके ऊपर अपना माउस लेकर आएंगे इस तरीके से ये प्लस का साइन आएगा, आप यहाँ पर डबल क्लिक कर देंगे। तो अब आप यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर हमें एक्सेल ने सीरियल नंबर डिस्प्ले कर दिए हैं। तो अब हमें यहाँ पर इन सीरियल नंबर को देखकर ये नहीं पता चल रहा है कि कौन सी तारीख को कौन सा दिन है, और हम यहाँ पर चाहते हैं कि हमें ये सीरियल नंबर ना दिखाकर यहाँ पर डेज शो करे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इन सीरियल नंबर्स को सेलेक्ट कर लेंगे, फिर आप यहाँ पर होम टैब से नंबर ग्रुप पर आएंगे और यहाँ से इस पर क्लिक करेंगे। तो इस तरीके से फॉर्मेट सेल्स की ये विंडो ओपन हो जाएगी। अब यहाँ से आप कस्टम पर आएंगे, फिर यहाँ पर जनरल की जगह पर हम यहाँ पर डे का फॉर्मेट लगाएंगे, क्योंकि हमें डेज देखने हैं। तो डेज का फॉर्मेट लगाने के लिए हम यहाँ पर टाइप करेंगे 3 टाइम्स डी। अगर आप यहाँ पर टाइप में 3 टाइम्स डी मेंशन करते हैं, जो कि डे का फॉर्मेट है, तो आपको ये क्या करेगा, जो डे है उसके 3 लेटर्स दिखाएगा। और अगर आप यहाँ पर 4 बार डी लिखेंगे तो आपको फिर ये पूरा जो डे का नेम है वो पूरा दिखाएगा। तो अब यहाँ से ओके करते हैं। तो आप देखेंगे कि अब यहाँ पर हमें शो हो गया है कि कौन सी डेट को कौन सा दिन है। तो इस तरीके से आप एक्सेल में Weekday function को यूज़ कर सकते हैं। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।